लेंगे कास्ट क्वेश्चन, जाति प्रश्न और ज्योतिबा फुले के बारे में। कास्ट या जाति प्रश्न भारतीय समाज के अंतर्गत यदि हम इसकी उत्पत्ति की बात करें तो प्राचीन काल की हम बात करें तो उस समय में भारत में जाति प्रथा के स्थान पर जो है वर्ण व्यवस्था प्रचलित थी। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र चार वर्णों में भारतीय सोसाइटी बनती हुई थी, लेकिन धीरे धीरे यही वर्ण व्यवस्था जो है जाति व्यवस्था बनती चली गई। वर्ण व्यवस्था जन्म के आधार पर न होकर कर्म के आधार पर थी और जो व्यक्ति जैसा कर्म या कार्य करता था वो उसी वर्ण का कहलाता था। यदि ब्राह्मण है और वो क्षत्रिय का कर्म करता है तो वो क्षत्रिय कहलाता था, जन्म चाहे उसका किसी भी वर्ण में हुआ होता था। लेकिन धीरे धीरे यही जो वर्ण व्यवस्था थी वो कर्म का आधार न रहकर जन्म आधार बन गया और जो व्यक्ति जिस जाति में जन्म लेता था, जो व्यक्ति जिस वर्ण या जाति में जन्म लेता था और उसकी जो आगे को संतान थी वो भी उसी वर्ण या जाति की हो जाती थी। और इस तरह से धीरे धीरे ये जाति व्यवस्था जो थी हमारे समाज की बुराई बनती चली गई। धीरे धीरे क्या हुआ कि जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य थे वो चौथी जो कभी वर्ण हुआ करता था वो जाति बन गई। उससे लोगों के, उस वर्ण के लोगों के साथ धीरे धीरे घृणा उनके मन में उत्पन्न होती चली गई। तो जाति प्रथा की उत्पत्ति के अंतर्गत कुछ तो कहते हैं कि मध्यकाल, कुछ कहते हैं कि बौद्ध काल में विशेष तौर पर इसकी जो है उत्पत्ति हुई और इस तरह से धीरे धीरे ये जाति प्रथा जो थी एक अभिशाप हमारी समाज के लिए बन गई। और जहाँ तक हम ब्रिटिश काल की बात करें तो ब्रिटिश काल में इसको जो है और ज़्यादा बल मिला। यदि हम मध्यकाल में नज़र दौड़ाएँ तो देखें तो भारतीय समाज में बहुत से ऐसे धर्म और समाज सुधारक हुए जिन्होंने इसका विरोध किया, चाहे रामानंद, कबीर या फिर गुरु नानक देव या नामदेव, सबने एक ईश्वर पर जोर दिया और सभी जनमानस की समानता का उपदेश दिया। लेकिन उसके बावजूद भी देखा जाए तो ये जो जाति प्रथा की भावना थी, ऊंच नीच की भावना, ये हमारे समाज से समाप्त नहीं हुई। और ब्रिटिश शासन काल के दौरान तो ये जो जाति प्रथा थी ये और अधिक सक्रिय होती चली गई। ब्रिटिश शासनकाल के दौरान भाई भारत में ईसाई मिशनरीज आई और इन ईसाई मिशनरीज ने।
इसके ऊपर जो है ईसाई जो पादरियों ने आक्रामक प्रहार किया। 1813 ईस्वी के चार्टर एक्ट के परिणाम स्वरूप हिंदू धर्म पुराने रीति रिवाज और संस्थाओं के विरुद्ध बड़ी तीव्र गति से जो थे ये प्रहार होने लगे। हिंदुओं को अपने अंदर झांकने और अपना स्वयं मूल्यांकन करने के लिए विवश कर दिया। इस डर से कि कहीं उनके अपने भाई एक बड़ी मात्रा में ईसाई न बन जाएँ, बहुत से हिंदू विद्वानों को मजबूर होकर सुधारों की ओर ध्यान देना पड़ा। बहुत से हिंदू वर्गों ने दलित जातियों के लिए अपने जो मंदिर के दरवाजे थे वो खोल दिए, तालाबों और कुओं को प्रयोग करने की अनुमति दे दी गई। पश्चिम शिक्षा और साहित्य ने लोगों को अपने रूढ़िवादी विचार बदलने के लिए विवश किया। स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के विचारों ने लोगों को बहुत ही प्रभावित किया। अंग्रेज़ों ने कानून से शासन स्थापित किया और न्याय के क्षेत्र में सभी को समानता प्रदान की। कानूनी, अब कानूनी रूप से दलित जातियों के लोग ऊँची जातियों के डर और प्रतिशोध के बिना अपने अधिकारों के लिए लड़ सकते थे। सामाजिक भेदभाव, ऊंच नीच की भावना शिथिल होने लगी। शासकीय नौकरियों और सेना के सभी जातियों के दरवाजे जो थे सभी जातियों के लिए खोल दिए गए। जाति की जटिलता और छुआछूत की प्रथा क्षीण होने लगी। और साथ ही साथ अब आधुनिक समय में तो हम देखते हैं कि आधुनिक उद्योगों के शुरू हो जाने से नगरीय, नगरीयकरण जो है बहुत ही तेज़ी से हुआ है और जाति पाति की जो जड़ें हैं वो कमज़ोर होती गई हैं। तो लेकिन यदि हम उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी की बात करें तो उस दौर में हमारी जो सोसाइटी थी वो आधुनिक सोसाइटी के जैसी नहीं थी। तो इसी के ऊपर ही हम प्रकाश डालेंगे। उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी के जो सुधारक हुए, जैसे कि राजा राम मोहन राय हैं, ईश्वर चंद्र विद्यासागर या स्वामी दयानंद सरस्वती, सभी ने जाति पाति और छुआछूत को एक अमानुषिक प्रथा बताया और बार बार इसे छोड़ने के लिए लोगों को प्रेरित किया। लेकिन क्या हुआ कि उनकी इस बात पर या इस जोर देने पर भी लोगों के ऊपर कोई खासा प्रभाव नहीं पड़ा। हालाँकि भारत में बहुत सी जो संस्थाएँ थी उन्होंने भी इस भेदभाव की नीति का जो है विरोध किया। अठारह में रंग राव ने मंगलौर में दलित वर्ग के बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के लिए स्कूल खोले। अठारह सौ अठानवे में बम्बई आर्य समाज ने दलित वर्ग मिशन स्थापित किया। 1906 में बम्बई में चंदावरकर की अध्यक्षता में भारत की दलित वर्ग संस्था की स्थापित की गई। बड़ौदा के गायकवाड़ नरेश ने दलितों और अछूतों के लिए शालाएँ स्थापित की, उनके लिए छात्रवृत्ति की व्यवस्था की। इसी बीच मद्रास में भी 1919 में दलित वर्गों की संस्था जो है स्थापित की गई। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में राष्ट्रीय आंदोलन व्यापक हो गया। तब जातीय भेदभाव की समाप्ति और व्यापक सामाजिक समानता की भावना का खूब प्रसार हुआ। राष्ट्रीय आंदोलन और उसके अभिन्न अंग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने समस्त जातिगत विशेष अधिकारों और छुआछूत का विरोध किया था। सभी भारतीयों के लिए धर्म, जाति और लिंग के भेदभाव के बिना समाज अधिकारों और स्वतंत्रता की मांग, सामाजिक अधिकारों और स्वतंत्रता की मांग की। तो सामाजिक जागृति और शिक्षा के प्रसार से अछूतों और दलित जातियों में भी नवचेतना और जागृति आई और उन्होंने क्या किया, उन्होंने the All India Depressed Classes Association, जिसको कहा जाता है अखिल भारतीय दलित वर्ग सभा और अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ इत्यादि स्थापित किए। तो ऐसे ही अखिल भारतीय दलित वर्ग के सम्मेलन के अवसर पर सन 1915-1920 में नारायण चंदावरकर ने यह घोषित किया कि शालाओं में प्रवेश से और जन मार्गों तथा कुओं के उपयोग से अछूतों को वंचित नहीं किया जाना चाहिए। तो ऐसे ही आंदोलनों के प्रभाव के परिणाम स्वरूप बम्बई प्रांत की सरकार ने दलित वर्गों को की शैक्षणिक सुविधाओं के लिए समान अधिकार देने की घोषणा की। तो दक्षिण भारत में जातीय कट्टरता छुआछूत अपनी चरम सीमा पर थी। 1920 के बाद वहाँ दलित की दशा को सुधारने के लिए गैर ब्राह्मण जातियों के ने एक आत्मसम्मान सम्मेलन, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट आंदोलन जो है ये शुरू किया। मंदिरों में प्रवेश और ऐसे अन्य निषेधों और प्रतिबंधों के विरुद्ध उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की और सत्याग्रह भी किए। तो इन्हीं में एक महान विभूति का नाम आता है और उसका नाम है महात्मा ज्योतिबा फुले। तो इन्हीं ज्योतिबा फुले की आज हम बात करेंगे। ज्योतिराव या ज्योतिबा फुले निम्न जातियों के मसीहा माने जाते हैं। दलित आंदोलन को चलाने वाले पहले महानेता साधारणतया महात्मा ज्योतिराव या ज्योतिबा फुले के नाम से जाना जाता है। जन्म हुआ अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में पूना में गोविंद राव के घर उनका जन्म हुआ।
जो माली जाति से संबंध रखते थे। ज्योतिबा ने ऐसे वातावरण में शिक्षा प्राप्त की जहाँ जात पात का भेदभाव विशेष तौर पर था और उनका, उनके जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा और उन्होंने दलितों के उद्धार के लिए, अछूतोद्धार के लिए महान जो है उनके द्वारा कार्य किया गया। तो सबसे पहला है कि दलित जातियों के ब्राह्मणों के प्रभुत्व से स्वतंत्र करना। तो ज्योतिबा की पश्चिम संस्कृति से जानकारी ने उन्हें काफ़ी जो है प्रभावित किया, उन्होंने शिक्षा प्राप्त की। महान दार्शनिक थॉमस पेन की पुस्तक मानव के अधिकार, राइट्स ऑफ़ मैन का उन पर विशेष प्रभाव पड़ा और शीघ्र ही जान गए क्योंकि कि क्योंकि सभी व्यक्ति एक ही प्रभु की संतान है, इसलिए वे बराबर हैं और उनमें ऊंच नीच का कोई स्थान नहीं। जो लोग ऊंच नीच के सिद्धांत के समर्थक हैं वो पाखंडी हैं, इसलिए वे बराबर हैं और उन्हें रोकना नहीं चाहिए, उनकी कड़ी निंदा की जानी चाहिए। इस प्रकार उन्होंने ब्राह्मणों की श्रेष्ठता का जो है सबसे पहले विरोध किया। ज्योतिबा फुले ने बहुत से महत्वपूर्ण कार्य उनके द्वारा जो है किए गए। निम्न वर्गों में व्याप्त बुराइयों से छुटकारा पाने के लिए ज्योतिबा फुले के पास ब्राह्मण और साहूकारों के लिए हर प्रकार की निंदा थी। वहीं दलित दलित लोगों में ने कहा, दलित लोगों में स्वयं वे अनेक प्रकार के जो हानिकारक जो रीति रिवाज थे, बुराइयाँ थी, उन्होंने देखा कि वो फंसे हुए हैं। फुले के अनुसार गलत जो बुराइयाँ थी, रीति रिवाज थे, इन रीति रिवाजों का सबसे पहले एक प्रकार से इलाज किया जाना चाहिए। सर्वप्रथम दलित जाति के लोग इन बुराइयों को छोड़ने के लिए अपने आप जो है अपने भीतर इच्छा पैदा करें और दूसरे वे शिक्षा प्राप्त करें ताकि जागरूक होकर वे इन बुराइयों को जड़ से उखाड़ फेंकें। तीसरा, उन्होंने सामाजिक सुधार के लिए शिक्षा के महत्व पर जोर दिया। विशेषकर पश्चिमी शिक्षा ज्योतिबा के अनुसार पिछड़ी जातियों को अनेक प्रकार से लाभकारी सिद्ध हो सकती हैं। तो दल शिक्षा की, शिक्षा ही दलित लोगों को उच्च वर्ग, विशेषकर ब्राह्मण वर्ग की दासता और शोषण से मुक्ति दिला सकती है, ये उन्होंने इस बात पर जोर दिया। उन्होंने शिक्षा, विशेषकर पश्चिमी शिक्षा, उनके सामाजिक दृष्टिकोण में विशेष परिवर्तन ला सकती है और अपनी विभिन्न जो बुराइयाँ थी, जैसे कि शराबखोरी, जुआ खेलना, ऋण लेने की प्रवृत्ति थी, झगड़ालू प्रवृत्ति के थे, मुकदमेबाजी आदि, ये सब छोड़ सकते हैं, लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा, उनको शिक्षित करना पड़ेगा।
फिर उन्होंने शिक्षा के प्रसार के लिए कार्य किया। अपने साथियों, उनके साथियों ने 1848 में निम्न जाति और अछूत जातियों के लिए अनेक शिक्षण संस्थान खोले, लेकिन शूद्र कन्याओं के लिए भी कार्य चलाना अनेक प्रकार से एक बड़ा कठिन कार्य था। सबसे पहले निम्न जातियों की को शिक्षा के मूल्य बताना, उन्हें अपने बच्चों को विशेषकर जो लड़कियाँ थीं उनको स्कूल भेजने के लिए तैयार करना बड़ा ही मुश्किल था। दूसरे जो शूद्र कन्याएँ थीं उनको पढ़ाने के लिए महिला शिक्षकों को पाना भी कम कठिन न था। परिस्थितियों की विवशता के कारण फुले और उनकी पत्नी सावित्री को ये कार्य अपने कंधों पर लेना पड़ा और उन्होंने ही बच्चों को पढ़ाने का कार्य शुरू किया। शिक्षण संस्थानों को चलाने के लिए धन की भी अब ज़रूरत थी, तो फुले और उनके मित्रों ने अपने पास के कुछ धन दिया और कुछ दानी यूरोपीय अफसरों से भी दान के रूप में धन प्राप्त किया। लेकिन ब्राह्मणों ने एक शूद्र द्वारा शूद्र लड़कियों के स्कूल चलाए जाने का विरोध किया और ऐसी परिस्थितियों में पाँच छः महीने के पश्चात फुले को स्कूल बंद करना पड़ा। इसके पश्चात यदि उनकी उपलब्धियों की हम बात करें तो ज्योतिबा फुले ने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना की। एक धर्मनिरपेक्ष संस्था थी ये, जिसमें विभिन्न धर्मों के निम्न जातियों के लोग जैसे माली थे, जुलाहे, दर्जी, कुम्हार, अनाज ढोने वाले आदि शामिल थे। इसके दो सदस्य मुसलमान भी थे जिनके नाम बेबाना भाई मुसलमान जो थे ये और एज़म इल्ज़ा शलेमान। इस समाज के मुख्य उद्देश्य दलित जातियों और शूद्रों के दुखों का निवारण करना, समाज में फैली अन्य बुराइयों को दूर करना और इसी आधार पर सत्य शोधक समाज ने दलित वर्ग के विद्यार्थियों के लिए अनेक प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया और श्रेष्ठ बच्चों को इनाम भी दिए। इस प्रकार दलित लोगों के में शिक्षा प्रचार के कार्य में इस संस्था ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। फिर दलितों के उत्थान के लिए उन्होंने क्या किया कि कुछ जो क्योंकि वो महान लेखक भी थे तो कुछ ना कुछ वो लिखते रहे जीवन भर। उन्होंने क्या किया कि अपनी जो लेखनी थी उसका प्रयोग लोगों की भलाई के लिए किया। उनकी लेखनी विशेषता निम्न वर्ग के लोगों को समर्पित थी। अनेक पुस्तकें, पत्र पत्रिकाएँ, कविताएँ ये उनके द्वारा सृजित की गई। उनकी प्रसिद्ध रचनाओं में धर्म के ठेकेदारों का रहस्य छिद्रण, किसान की चाबुक, दास्ता, अछूतों की कहानियाँ, सत्यता का भार ये प्रमुख हैं। तो इस तरह से ये ज्योतिबा फुले ने ये एक महत्वपूर्ण बीड़ा जो है दलित वर्ग के उत्थान के लिए उठाया।
और हम देखते हैं कि ज्योतिबा फुले ने दलित वर्ग के उत्थान के लिए अपने जीवन भर कार्य किया। इस महान विभूति का 28 नवंबर 1890 ईस्वी को इस महान विभूति का देहांत हो गया। और इस तरह से ज्योतिबा फुले ने निम्न जाति के उद्धार के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। शायद उन्हीं के द्वारा ये जो कार्य किया गया था प्रारंभ, आगे चलकर डॉक्टर बी आर अंबेडकर जैसे महान पुरुष ने भी उनको अपना गुरु माना और उनकी बुद्ध और कबीर से तुलना भी की। अंबेडकर ने भी, जिनको के भारतीय संविधान का जन्मदाता कहा जाता है, पिता कहा जाता है, एक महान लेखक, शिक्षा शास्त्री, कानून ज्ञाता और समाज सेवक, उन्होंने भी खासकर जो विशेष तौर पर जाति से संबंधित, खासकर जो दलित वर्ग है उसके उत्थान से संबंधित उनके द्वारा भी काफ़ी कार्य कार्य किया गया, कल्याणकारी कार्य किए गए। उन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की 1924 में और इसी के साथ साथ उन्होंने विशेष तौर पर इन लोगों को का उद्धार करने का बीड़ा जो है उठाया। उन्होंने दलित लोगों को, बी आर अंबेडकर की मैं बात कर रही हूँ, निःशुल्क कानूनी सहायता उपलब्ध कराई। दलित लोगों को की शिक्षा के लिए संघर्ष किया और डिप्रेस्ड क्लासेस एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की। दलित लोगों के सामाजिक अधिकारों के लिए वो लड़े भी और दलित लोगों के राजनीतिक अधिकारों के लिए भी उनके द्वारा संघर्ष किया गया। इसके अंतर्गत महात्मा गांधी ने भी दलितों के उद्धार के लिए महत्वपूर्ण कदम जो है उनके द्वारा भी उठाए गए। उनके प्रयासों से दलितों को मंदिर में प्रवेश करने की इजाज़त दी गई। हरिजन बस्तियों में वह स्वयं भी रहे। हरिजन स्वयं, हरिजन सेवक संघ की स्थापना उनके द्वारा All India Anti Untouchability League 1932 में स्थापित की गई। दलित वर्ग के लोगों को हरिजन के नाम से संबोधित किया उनके द्वारा। निम्न जाति के लोगों को इस दौरान अछूत, परियाह, पंचमा, शूद्र, अतिशूद्र कई नामों से पुकारा जाता था, तो इसको हटाकर हरिजन शब्द जो है इसका ही इस्तेमाल किया। हरिजन नामक साप्ताहिक समाचार पत्र का दलित वर्ग के लोगों के लिए के उत्थान के लिए प्रकाशन किया। हरिजन उत्थान संबंधी अपना पैगाम चारों ओर फैलाने के लिए उन्होंने जो है देशव्यापी गांधी जी ने भ्रमण भी किया।
और इसके अतिरिक्त भारत के संविधान की बात करें तो उसमें जातिवाद और छुआछूत इत्यादि इसको जो है कानूनी रूप से हटा दिया गया है और ये प्रथा हर प्रकार से वर्जित की गई है। तो ये है जाति प्रश्न और ज्योति ba फुले तथा अन्य जो भारत में इससे संबंधित महान विभूतियाँ हुई, उनके द्वारा किए गए कुछ प्रयास। तो इतना ही।